नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पंकज और आप देख रहे हैं Global Gyan Hub. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एप्पल के लेटेस्ट AirPod Max के बारे में, जो कि एप्पल ने हाल ही में पाँच सौ उनचास डॉलर के प्राइस टैग के साथ इंटरनेशनली लॉन्च किया है। दोस्तों, 549 डॉलर यानी कि करीब उनसठ हज़ार रुपये के प्राइस टैग पे लॉन्च हुआ है। तो क्या ये इतने प्राइस में आपको लेना चाहिए? मार्केट में इसके क्या-क्या अल्टरनेटिव्स हैं जो इतने ही फीचर्स में आपको कम प्राइस रेंज में मिल जाएंगे? में क्या-क्या स्पेशल फीचर्स हैं, इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है और इसकी अवेलेबिलिटी क्या-क्या है, इन सारी बातों पे हम डिस्कस करेंगे। तो मेरे वीडियो को लास्ट तक देखें, ग्लोबल ज्ञान को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी प्रेस करें ताकि मेरे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो शुरू करें। दोस्तों, फीचर्स में जाने के पहले मैं एप्पल के बारे में आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग बात बताना चाहता हूँ। एप्पल ने ऑफिशियली अपनी वेबसाइट पर यह कमिटमेंट किया हुआ है कि 2030 के पहले वो अपने आप को 100% कार्बन न्यूट्रल कर देंगे। कार्बन न्यूट्रल का मतलब उनके जो भी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर होते हैं वो उनसे किसी भी तरीके का कार्बन इमिशन नहीं होगा, वो 100% एनवायरनमेंट फ्रेंडली होंगे, ऐसा एप्पल कह रहा है। तो ये कहाँ तक हो पाता है, कहाँ तक पॉसिबल है, ये तो एप्पल ही बताए, लेकिन जो भी है एक अच्छा इनिशिएटिव है और कंपनियों को भी ऐसा इनिशिएटिव लेना चाहिए। ने इसी कमिटमेंट की शुरुआत एप्पल ने अपने AirPod Max से ही की है। अकॉर्डिंग टू एप्पल उन्होंने इसको बनाने में मैक्सिमम जो मटेरियल है वो रिसाइकल्ड यूज़ किया है। अब रिसाइकल्ड का मतलब ये नहीं है कि एप्पल ने यहाँ कहीं पर भी बिल्ड क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ किया है। इसको बनाने में उन्होंने high quality rexine, rubber, foam, steel और एल्यूमिनियम का यूज़ किया है, जो कि 100% प्रीमियम है। दोस्तों, हेडफोन एक ऐसा गैजेट है जो छोटे बच्चे भी लिए रहते हैं। एप्पल ने इसका मटेरियल काफ़ी सेफ रखा हुआ है, B F R free, beryllium free और पी बी सी फ्री बनाया है। तो एक तरीके से 100% सेफ है, किसी भी तरीके से इसको कहीं पर भी बच्चों को या किसी को भी इससे नुकसान नहीं होने वाला है। अब हम बात करते हैं इसके कलर वेरिएंट की। दोस्तों, एप्पल ने इसे 5 कलर वेरिएंट के साथ लॉन्च किया है, space grey, silver, pink, green और स्काई ब्लू। देखने में ये क-, सारे ही वेरिएंट बहुत ही प्रीमियम, बहुत ही लग्जरी लगते हैं और इनका जो टेक्सचर है वो नॉर्मल कलर से काफ़ी डिफरेंट है। इनका जो शेड है वो आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला है। अब हम बात करते हैं इसकी डिज़ाइन में क्या यूनिक बात है। दोस्तों, इस हेडफोन का जो हेडबैंड है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग और, अ, न्यू डिज़ाइन है। इसके ऊपर उन्होंने कैनोपी टाइप का एक मैश दिया हुआ है, जो लॉन्ग टाइम में आपको अगर इस हेडफोन को आप यूज़ करेंगे तो काफ़ी कंफर्टेबल लगने वाला है। इसके साथ ही इन्होंने इसका जो एडजस्टमेंट रॉड दिया है वो टेलीस्कोपिक टाइप दिया है। बहुत ही आसानी से आपको इसको अंदर बाहर करके आप इसको शिफ्ट एडजस्ट करते हैं, अपने हेड की साइज़ के हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। इसके कुशन भी बहुत ही हाई क्वालिटी मटेरियल के बने हुए हैं और इसके ईयर कप्स जो हैं वो प्लास्टिक के नहीं हैं, वो इस मशीन्ड एल्युमिनियम के बने हुए हैं। तो आपको ये इसको पकड़ने में हाथ में बहुत ही प्रीमियम फील होने वाला है। तो एप्पल ने इसमें बिल्ड क्वालिटी में कहीं से भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है, लेकिन ये क्या इस प्राइस टैग को जस्टिफाइड करता है तो आपको इस वीडियो में आगे पता चले। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसकी टेक्नोलॉजी की। ऑडियो टेक्नोलॉजी के मामले में एप्पल ने इसमें क्या काम किया है? दोस्तों, एप्पल ने इसमें खुद के ही डिज़ाइंड डायनेमिक ड्राइवर्स यूज़ करे हैं। डायनेमिक ड्राइवर्स क्या होता है? हेडफोन का जो ईयर कप होता है उसके अंदर में जो एक प्लेट होती है, एक पत्ती होती है जो इलेक्ट्रिक सिग्नल को एकॉस्टिक सिग्नल्स यानी साउंड वेव्स में कन्वर्ट करती है, उसको हम ड्राइवर बोलते हैं। डायनेमिक ड्राइवर जो होता है वो एक आपको बहुत ही अच्छी साउंड क्वालिटी प्रोवाइड कराता है। तो एप्पल ने इसमें डायनेमिक साउंड ड्राइवर्स यूज़ किए हैं जो कि एप्पल ने खुद के डिज़ाइन किए हुए हैं। इनकी क्वालिटी कैसी होने वाली है तो आपको प्रोडक्ट को एक्चुअल में यूज़ करके ही पता चलेगा, लेकिन ये इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होने वाली है। इसके साथ ही एप्पल ने इसमें एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन का फीचर दिया हुआ है। दोस्तों, नॉइज़ कैंसिलेशन दो टाइप का होता है, एक एक्टिव और एक पैसिव। पैसिव नॉइज़ कैंसिलेशन के लिए क्या होता है कि हेडफोन्स का जो कुशन और उसका जो हेड ईयर कप है वो इस टाइप का डिज़ाइन किया जाता है कि बाहर की कोई भी नॉइज़ उसमें आ ही ना पाए। इसको पैसिव नॉइज़ कैंसिलेशन बोलते हैं। लेकिन पैसिव नॉइज़ कैंसिलेशन के साथ प्रॉब्लम क्या है कि आपको और साउंड सुनाई भी नहीं देती हैं जो आपको सुनना ज़रूरी होती है। इसलिए यहाँ पर एक एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन यूज़ किया। अब एक्टिव नॉइज़ कैंसिलेशन में क्या होता है दोस्तों कि आपका जो प्राइमरी माइक्रोफोन होता है उसके अलावा कुछ माइक्रोफोन्स यहाँ पर दिए हुए हैं जो आपकी एनवायरनमेंट की नॉइज़ को पिक करते हैं other than your music that you are listening, उसको ये पिक करते हैं और प्रोसेसिंग के थ्रू जो प्रोसेसिंग के थ्रू उसको हटा देते हैं सिस्टम में से, तो आपकी जो नॉइस है वो हट जाती है। लेकिन ये नॉइस हटने के साथ साथ क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग फीचर क्या दिया हुआ है इन्होंने, ट्रांसपेरेंसी मोड। अब ट्रांसपेरेंसी मोड क्या है दोस्तों कि कुछ नॉइस ऐसी होती है जो आपके लिए सुनना ज़रूरी है, जैसे ट्रैफिक सिग्नल हो गया, किसी का हॉर्न हो गया, या कुछ ऐसी चीज़ हो गई, या डोर पे किसी ने नॉक किया वो आपको सुनना है, आपको आहट आई कि किसी ने नॉक किया है, तो उसके लिए उन्होंने यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी मोड दिया है। यहाँ पे एक छोटा सा बटन है जिसको आप पुश करेंगे तो आपको ट्रांसपेरेंसी मोड, ट्रांसपेरेंसी का मतलब ये आपको बाहर की नॉइस ऐसे सुनाई देगी जैसे कि आपने कुछ भी नहीं पहन रखा हो, ऊपर हेडफोन वगैरह कुछ नहीं लगा रखा है। तो ये बहुत ही यूज़फुल फीचर होने वाला है जो एप्पल ने दिया है, काफ़ी इनोवेटिव है। इसी के साथ साथ इसमें एडेप्टिव इक्वलाइजेशन का ऑप्शन दिया हुआ है। एडेप्टिव इक्वलाइजेशन में क्या होता है दोस्तों, जो ईयर कप हैं वो इस प्रकार के उन्होंने बनाए हुए हैं और इसके अंदर ऐसी टेक्नोलॉजी दी हुई है कि आपके कानों की साइज़ और डिज़ाइन के अकॉर्डिंगली ये जो साउंड है उसको एडजस्ट कर देता है। तो ये आपको एक बहुत ही अच्छा रिच लिसनिंग एक्सपीरियंस यहाँ पर मिलता है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं एयरपॉड मैक्स में दिए हुए सेंसर्स और प्रोसेसर के बारे में। दोस्तों यहाँ तक कि प्रोसेसर की बात है, एप्पल ने अपना खुद का एच वन हेडफोन चिप यहाँ पे यूज़ किया है जो कि अच्छा परफॉर्म करता है। साथ ही यहाँ पे एप्पल ने gyroscope, accelerometer, case detect sensor, optical sensor और पोजीशन सेंसर्स दिए हुए हैं। दोस्तों आप सोचेंगे इतने सारे सेंसर एक हेडफोन में देने का क्या फ़ायदा, तो ये सेंसर्स आपको कैसे यूज़फुल होने वाले मैं आपको बताता हूँ। जब आप अपने हेडफोन के साथ वीआर का, वर्चुअल रियलिटी बॉक्स का यूज़ करते हैं या फिर आप इसके थ्रू गेमिंग करते हैं, तो आप ये हेडफोन आपके हेड मूवमेंट के अकॉर्डिंग, जैसा आप सर जिस साइड आप घुमाते हैं उसके अकॉर्डिंग आपके साउंड को एडजस्ट करती है और आपको साउंड उसी डायरेक्शन से आता हुआ महसूस होता है। तो ये आपके लिसनिंग एक्सपीरियंस को और ज़्यादा रिच और इमर्सिव बनाती है, आपको एकदम रियल थ्री डी साउंड यहाँ पे मिलने वाला है।
दोस्तों, हम बात करते हैं एयरपॉड मैक्स के बैटरी बैकअप की। अकॉर्डिंग टू द Apple 20 घंटे का लिसनिंग टाइम आपको कंपनी दे रही है, लेकिन क्या आपको लगता है कि एक ओवर द ईयर हेडफोन को आदमी 20 घंटे तक लगातार सुन सकता है? तो मुझे लगता है कि आप इससे आराम से आपको फिर भी 10 से 15 घंटे का बैकअप आपको मिलने वाला है। दोस्तों, हम बात करते हैं इसकी चार्जिंग की। दोस्तों, यहाँ पे एप्पल ने एक बहुत ही अच्छी और सिंपल चीज़ जो कि है यूएसबी टाइप सी, वो यहाँ पर इन्होंने दे दी है, जिससे आपके, आप अपने यूजुअल टाइप सी चार्जर से इसको कहीं पे भी चार्ज कर सकते हैं। बात करते हैं कनेक्टिविटी की, तो एयरपॉड मैक्स 5.0 ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी पे वर्क करता है, जो कि एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है। तो आपके गैजेट्स के साथ इसको पेयर होने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला है, बहुत ही जल्दी, बहुत ही आसानी से पेयर हो जाएगा। इस फ़ोन का वेट दोस्तों 380 ग्राम है, जो आधा किलो से थोड़ा ही कम है, इसलिए कि हैवी हेडफोन होने वाला है, तो इसको प्रैक्टिकली यूज़ करके ही पता चलेगा कि कितने लंबे समय तक इसको आप पुट ऑन कर सकते हैं। हालांकि इन्होंने मैश और जिस टाइप का ये डिज़ाइन उन्होंने दे रखा है, उससे ऐसा लग रहा है कि वेट को कंपनसेट करने के लिए ही उन्होंने इस तरीके का यूनिक डिज़ाइन बनाया। तो देखते हैं यूज़ करने के बाद ही पता चल पाएगा कि ये लंबे समय तक पहना जा सकता है या नहीं। अब हम बात करते हैं इस हेडफोन की कंपैटिबिलिटी के बारे में। दोस्तों, एप्पल एस ई फर्स्ट जनरेशन के ऊपर के जितने भी एप्पल आईफोन्स हैं उनके साथ में ये काम करेगा। आईपैड मिनी 4 के ऊपर के जितने भी आईपैड हैं उनके साथ ये काम करने वाला है। सारी की सारी आई वॉचेस के साथ ये आसानी से कंपैटिबल है। और 2013 से ऊपर के जितने भी मैकबुक के वर्जन्स हैं उन सारे के साथ ये हेडफोन आपका कंपैटिबल होने वाला है। तो लगभग ये एप्पल के सारे गैजेट्स के साथ कंपैटिबल होने वाला है। बट देखने में इंटरेस्टिंग ये होगा कि क्या ये अदर एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म वाले फ़ोन्स के साथ भी कंपेटेबल है। अगर ये अदर एंड्रॉयड के साथ कंपेटेबल नहीं है तो हो सकता है कि आपको इसको यूज़ करने के लिए एप्पल का एक फ़ोन ख़रीदना पड़े। ये तो ठीक उसी टाइप का होगा कि जैसे आपने कार रिफ्रेशनर ख़रीदा तो अब उसके लिए आपको एक कार भी ख़रीदनी पड़े। दोस्तों, यहाँ पे हेडफोन के ऊपर दो बटन्स हमें देखने को मिलते हैं। एक पुश बटन जो कि मैंने आपको बताया ट्रांसपेरेंसी मोड के लिए आप इसको यूज़ करते हैं। दूसरा एक यहाँ पर एक स्क्रॉलिंग का एक छोटा सा घूमने का एक नॉब दिया हुआ है, वो किस काम आता है ये अभी एप्पल ने उसमें रिवील नहीं किया है, लेकिन मुझे ये लगता है कि जिस तरह की आपकी आई वॉच के अंदर जो आपका नॉब होता है जिसको घुमा करके आप सारी चीज़ें एडजस्ट करते हैं मेनू वगैरह, उसी टाइप का ये आपका नॉब जो है इस हेडफोन के ऊपर देखने को मिल रहा है। तो इसके क्या एक्चुअल फीचर हैं तो हेडफोन के आने के बाद ही पता चल पाएगा। दोस्तों, हम बात करते हैं कि इस प्राइस रेंज यानी कि साठ हज़ार या इससे नीचे में और कुछ कंपनियों के क्या ऐसे हेडफोन्स हैं जो प्रीमियम फीचर्स आपको देते हैं। तो जी हाँ, मैं आपको दो ऐसे हेडफोन्स बताने वाला हूं जो आप इसके सब्सटीट्यूट के तौर पर ख़रीद सकते हैं और आप निराश बिल्कुल भी नहीं होंगे। उनमें पहला हेडफोन है बोस क्वाइट कंफर्ट 35।
जी हाँ, ये भी एक वायरलेस टाइप का ओवर द ईयर हेडफोन है जो कि बोस कंपनी से आता है। बोस कंपनी हेडफोन्स के मामले में वर्ल्ड में नंबर वन मानी जाती है, तो आप आंख बंद करके इसको ख़रीद सकते हैं। और इसका प्राइस टैग जो है वो चौबीस हज़ार के आसपास होता है, जो कि एप्पल के एयरपॉड मैक्स से आधे से भी कम है। तो इसको अगर आप एक मिड बजट और एक प्रीमियम हेडफोन लेना चाहते हैं तो मुझे लगता है आपको बोस के साथ जाना चाहिए। इसके अलावा आप सोनी का डब्ल्यू एच वन थाउजेंड भी खरीद सकते हैं, जो आपको इसी इक्कीस बाईस हज़ार के प्राइस रेंज में बहुत ही अच्छे फीचर्स देता है। तो आप सोनी के साथ, अगर आप सोनी लवर हैं तो सोनी के साथ भी जा सकते हैं, नो डाउट आपको कहीं भी निराश नहीं होने वाले हैं। इसके साथ साथ आप सेनहाइजर, जो कि एक वर्ल्ड में रिनाउंड ब्रांड है साउंड टेक्नोलॉजी के मामले में, उसका भी आप वायरलेस हेडफोन कोई भी खरीद सकते हैं। वो पाँच हज़ार से लेके आपको बीस हज़ार पचास हज़ार तक की रेंज पर भी वो आराम से मिल जाते हैं। तो बोश, सेनहाइजर और सोनी, ये तीन ऑप्शन में आप चूज़ कर सकते हैं अगर आप एक मिड रेंज और प्रीमियम क्वालिटी का ओवर द ईयर हेडफोन खरीदना चाहते हैं तो। तो अब कंक्लूजन की बात करते हैं दोस्तों। कंक्लूजन ये है कि अगर आपका बजट बहुत ज़्यादा है, आप एक एप्पल लवर हैं, तो आप इस हेडफोन को ख़रीद सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपके पास एप्पल का कोई गैजेट, मैकबुक, आईफोन या आई वॉच होना ज़रूरी है। तो इसलिए अगर आपके पास ऑलरेडी आईफोन का कोई ऐसा आई एप्पल का कोई गैजेट नहीं है तो आप ये हेडफोन ना ही लें तो बेटर है। अगर आपके पास पैसा ज़्यादा है तो आप बोश और अदर गैजेट्स की तरफ जा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करें और कमेंट में आके अगर आप कुछ जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।